कॉलकाता में ट्रेनी डॉक्टर की हत्या के मामले में देश भर में लोगों का गुसात चरम पर है। पूरे भारत में मेडिकल विभाक का आकरोज देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में रीवा से भी कई विडियो सामने आए है। दरसल विवा में जूनियर डॉक्टरों ने आज उसे हर्ताल पर जाने का एलान किया है। इस हर्ताल की पीछे की बड़ी वज़ा है डॉक्टरों की सेफटी। जूनियर डॉक्टर एसुसियेशन के जिला अध्यक्ष आशाय दुएदी ने कहा कि उन्होंने ओपिडी सेवाय बंद कर दी है। लेकिन एमर्जंसी सेवाय चालू रहेंगी। इसका मतलब है कि सामाने इलाज के लिए आने वाले मरीजों को परिशानी हो सकती है। समाज यहीं करती करती है। समाज यहीं नहीं देखा कि महिला करें। वाइडर विव होने के जगार यू नेरो डाउन होता गया और उसके परिवार में इसको कोई किक्रफ करता हो ऐसे बहुत कम दोची। इसी संदर्व में जब गुंदे भी गुषकर उसका एविडेंस नश्ट करने के कोशिश की है। तो हमारे पास हर्ताल के जाने के लावा और उसको उपाए पचादगी तब भी क्योंकि हम डॉक्टर जार एथिक्स हमारे पर्स्ट इसी की जान नहीं जाने देंगे, सब्सक्राइब करने के लिए सब को बैठना पड़ेगा, गवर्मेंट को कुई प्लान करना पड़ेगा, जब तक यह सब सुच्चित नहीं हो जाएगा, एच और एवरी गुमन, इस से वेडर वर्क्रेस, मैं मालता हूँ कि इसी मिमें को अप्टिक जोई नहीं करने करने का कॉलकाता के आरजिकर मेडिकल कॉलेज में पोस्ट ग्राजवे डॉक्टर के साथ दुशकर्म किया गया और फिर उसकी हत्या करती गई, इस घिनानी घटना ने पूरे देश को गहरा सदमा दिया है, इसी बीच हम आपको डॉक्टर मनीशा का बयान सुनाते हैं, बता दे जाल 2014 में उन्होंने अपनी यूजी डिग्री इसी कॉलेज से की है, तब से लेकर अब तक कॉलेज में क्या-क्या बदलाव हुए हैं, डॉक्टर मनीशा ने इस बारे में क्या कहा सुनिए इस वուगs उस्किरब काने में अपना हा लॉक्टर है, इस लिगवशा सुनिए अबaireी ma-द मैं रारे मैं वीन में मैं नेfightा क्यों दिख थांसे की हो चैपते इस Whetherório अबरी आवशा अबरे er को आफ पीं था आफ से ह हुए है, इस बीचे क्वर्द हम आपक्र पजेए इस अभी के वेद सेच्छ गी माझेग और अर्षा एंगानो है. विवाय सोख जी अविरी हुआ है. में है लुणिया क्षेर हो पार द ने शो में टेध कि बंग Le Wal को अवेघ तेसे लुडनेज सेध। जूनियर डॉक्टरों का कहना है कि ये घटना उनके लिए गंभी रिच्वेताब हुए इस तरह की घटनाएं डॉक्टरों की सुरक्षा पर सवाल उठाती हैं उनका मानना है कि ऐसी घटनाओं के खिलाफ ठोस कदम उठाने के लिए नाशनल डॉक्टर प्रोटेक्शन आक्ट लागू किया जाना चाहिए बता दे ये मामला आठ और नौ अगस्त की दर्मियानी रात का है महिला डॉक्टर अपनी नाइट शिफ्ट में ड्यूती कर रही थी जब उसके साथ रेप कर उसकी हत्या कर दी गई पीडित डॉक्टर के माता पिता का आरोप है कि उनकी बेटी के साथ रेप नहीं बलकि ग्यांग रेप हुआ है फॉरंसिक जांच में डेट सो मिलीग्राम सीमन पाया गया है